Hello friends, so welcome to ixamBee. ixamBee पर आपका स्वागत है। और हमारा जो एक सीरीज चल रहा है जिसमें हम लोग EMRS Hostel Warden में जो जो अलग अलग एक्ट पूछे जाने हैं तो उनको वन बाय वन यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, तो अभी तक नॉलेज ऑफ पॉक्सो वाले सीरीज में हम लोगों ने immoral trafficking prevention act discuss कर लिया है 1956 का। ठीक है, उसके साथ ही हम लोगों ने चाइल्ड लेबर एक्ट 1986 ये भी डिस्कस कर लिया है। ठीक है, उसके साथ ही जो commission for the protection of child rights है यानी सीपीसीआर एक्ट है 2005 का, ये भी हम लोग लोग डिस्कस कर चुके हैं। चाइल्ड मैरिज प्रिवेंशन एक्ट जो है 2006 ये भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। प्लेलिस्ट आपकी जो है SSCB में आपको EMRS के नाम से मिल जाएगी, जहां पर ये सारे एक्ट ऑलरेडी दिए गए हैं। इसके साथ ही कुछ एमसीक्यूज भी हम लोगों ने डिस्कस किए थे स्टेटमेंट बेस्ड, वो भी प्लेलिस्ट आपको इसी के साथ मिल जाएगी। तो आज का जो हमारा एक्ट है वो Right to Education Act 2009 है, जिसका अगर हम जो ऑफिशियल नेम है वो क्या है, the right of children to free and compulsory education act 2009। तो ये पढ़ने वाले हैं, डिटेल से पूरा एक्ट करेंगे। तो स्टार्ट दी वीडियो। सबसे पहले तो constitutional provision for right to education क्या है, तो अगर अब उन सब की बात करते हैं तो पार्ट फोर में आर्टिकल 45, ठीक है, अगर आप देखते हो और आर्टिकल 39 देखते हो तो ये दोनों बात करते हैं। आर्टिकल 49 क्या फोकस करता है कि जो आपके छः से चौदह वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनको क्या मिलनी चाहिए, फ्री एजुकेशन मिलनी चाहिए। ठीक है, आर्टिकल 39 एफ भी इसी तरह की बात करता है एजुकेशन प्रोवाइड करने की। एक चीज आपको याद रखनी है कि Right to Education की जो बात की गई है ना, कि शिक्षा का अधिकार, ये सबसे पहले किस कमेटी ने बात की थी, अगर आपसे ये पूछा जाए तो आपको याद हो जाना चाहिए कि नाइनटीन नाइन्टीज में रामामूर्ति कमेटी बनाई गई थी, उसने ये क्या ये सारी बातें की थी। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, क्वेश्चन यहाँ पर डायरेक्टली पूछा जा सकता है। ठीक है, तो उसके बाद फिर तपस मजुमदार कमेटी बनी जिसने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में आर्टिकल 21 ए को क्या करने, इंसर्ट करने की बात की। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि आर्टिकल 21 ए जो इंसर्ट किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में, उसे किस कमेटी ने रिकमेंड किया था, तो आंसर हो जाएगा तपस मजुमदार कमेटी 1999 ने ये रिकमेंड किया था। ठीक है, उसके बाद 86 अमेंडमेंट होता है 2002 में, जिसमें फ्री जो हमारा Right to Education है उसकी बात की जाती है, इसे फंडामेंटल राइट बना दिया जाता है, आर्टिकल 21 ए इनहेरेंट कर दिया जाता है, इंसर्ट कर दिया जाता है, और 6 से 14 वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनको Right to Education एक फंडामेंटल राइट की तरह प्रोवाइड कर दिया जाता है। ठीक है, उसी के चलते 2009 में क्या किया जाता है, पार्लियामेंट एक एक्ट लेके आती है जिसमें डिटेल में प्रोविजंस होते हैं कि कैसे जो हमारा 86 अमेंडमेंट किया गया है उसको कैसे लागू किया जाएगा। तो ठीक है, उसके चलते 26 अगस्त 2009 को भारतीय संसद जो है, जो ये एक्ट है RTE Act, ठीक है, उसको क्या करती है, पारित कर देती है, और इसे कंप्लीटली आप कह सकते हो जो लागू किया गया वो कब किया गया, 1 अप्रैल 2010 से इसे क्या किया गया, पूरे भारत में अच्छी तरीके से क्या किया गया, लागू किया गया, इनैक्ट किया गया। ये डेट आपको याद रखनी है, क्वेश्चन में कई बार पूछी भी गई है। ठीक है, एक अगस्त सॉरी एक अप्रैल दो हजार this. अब इसमें कुछ डेफिनेशन है जिसको मैं आपको यहाँ पर, जैसे कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट हम लोग पीछे जो एक्ट्स पढ़े हैं अभी तक उसमें डिस्कस कर चुके हैं। कैपिटेशन फी क्या होती है, जैसे डोनेशन वगैरह मांगा जाता है ना स्कूल एडमिशन के टाइम पे या कॉलेज एडमिशन के टाइम पे, उसी को यहाँ पर कैपिटेशन फी बोला गया है, जो कि क्या बोला गया पनिशेबल ऑफेंस है। अगर कोई भी स्कूल कॉलेज ऐसा बोलता है तो वो क्या है, पनिशेबल है, यानी कि ये एक गैर कानूनी कृत्य है। अगर ऐसा मांगा जा रहा है तो ये गलत है, इसको नहीं मांगा जाना चाहिए स्कूल अथॉरिटी की तरफ से, ठीक है। बच्चे की परिभाषा यहाँ पर क्या रखी गई है वो इंपॉर्टेंट है। तो 6 से 14 वर्ष के बीच का जो बालक होगा उसको बच्चा यहाँ पर बोला गया है। देखो हर बार मैंने आपसे बोला है कि डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, तो ये डेफिनेशन आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और डिसएडवांटेज ग्रुप हम लोगों ने क्लास फर्स्ट जो हम लोगों ने की थी वहाँ पर ये सब डिस्कस किया हुआ था डिटेल से, ठीक है। एलिमेंट्री एजुकेशन क्या है आपको पता होना चाहिए। फर्स्ट से एट्थ तक की जो क्लास होती है उनको एलिमेंट्री बोला जाता है, ठीक है। गार्जियन कौन होते हैं, देखो देर गार्जियन और पेरेंट में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। ये जो है आप इसको कह सकते हो पेरेंट, ठीक है। तो हर पेरेंट गार्जियन हो सकता है, बट हर गार्जियन पेरेंट नहीं हो सकता। पेरेंट मीन्स होता है बायोलॉजिकल, ठीक है, जो माता पिता होते हैं उनको पेरेंट्स की संज्ञा दी गई, जबकि गार्जियन कोई भी हो सकता है जो बच्चे का टेक केयर कर रहा हो। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। लोकल अथॉरिटी ये सब आप जानते हो। उसके अलावा एक और चीज़ है, अगर कभी क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि इनमें से कौन कौन सा एक्ट जो है जहां पर एनसीपीसीआर यानी कि national commission for protection of child rights का वर्णित किया गया है या फिर डिस्क्राइब किया गया है, तो आपको याद रखना है कि Right to Education जो एक्ट है वहां पर भी एनसीपीसीआर की बात की गई है, जो कि Right to Education जो हमारा एक्ट है 2009 इसकी इम्प्लीमेंटेशन को क्या करेगा, मॉनिटर करेगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये मॉनिटरिंग एजेंसी है आरटीई के लिए, ठीक है। और, और बाकी ये वाला जो बॉडी है इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल से शायद सेकंड लास्ट जो हमारी क्लास हुई थी उसमें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, ठीक है। आप देख सकते हो जाकर, वीडियो अवेलेबल होगी। उसके अलावा right of child to free and compulsory education, तो कोई भी बच्चा, ठीक है, उसको 6 से 14 वर्ष तक जो स्कूली शिक्षा है वो मिलनी चाहिए। ऐसा इस ये एक्ट क्या करता है, बोलता है कि फ्री और कंपलसरी है कि वो 6 से 14 वर्ष के बच्चे को कक्षा 8 तक की जो स्कूली शिक्षा है वो मिलेगी मिलेगी, ठीक है। और उसके लिए सरकार तरह तरह से प्रोविजन करेगी, ये सब यहाँ पर बात इसमें की गई है। स्पेशल प्रोविजन क्या बोला गया, मान लो कोई बच्चा ऐसा है जो 14 वर्ष से बड़ा हो गया और स्कूल जा ही नहीं पाया क्योंकि उसके माता पिता या फिर नहीं थे या वो मतलब परिस्थितियां नहीं थी, तब क्या होगा, तो ऐसी क्लास ऐसी सिचुएशन अगर होती है तो उस बच्चे को एडमिशन कराया जाएगा, उसके मेंटल जो उसका मेंटल लेवल होगा, ठीक है, जो उसकी तार्किक क्षमता होगी उसके आधार पर उसको किसी भी क्लास में 1 से लेकर कक्षा 8 के बीच किसी भी क्लास में एडमिशन कराया जाएगा और क्लास 8 तक उसे क्या कराया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, ठीक है। ये सरकार की जिम्मेदारी है, वहां पर 6 से 14 वर्ष की एज को नहीं देखा जाएगा, ठीक है, है ना जी। चलो आगे चलते हैं। राइट टू जो right of transfer to other school, देखो जो ट्रांसफर का है ना उसके लिए आपको कोई भी स्कूल वो नहीं कर सकता, रोक नहीं सकता। अगर आप किसी दूसरे स्कूल में अपना ट्रांसफर लेना चाहते हो तो आपको प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता है किसी भी तरह से, ठीक है। आप आराम से अपना ट्रांसफर ले सकते हो, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखनी है, किसी तरह के कोई फीस वगैरह नहीं देनी होती है, ठीक है।
शेयरिंग ऑफ फाइनेंशियल जो एड है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कैसे है भाई, क्योंकि Right to Education के तहत आपको पता है कि स्कूल जो होते हैं उनको तरह नए नए स्कूल बनाने पड़ेंगे राज्यों को, ठीक है। उसके अलावा मतलब फिर सरकार पर जो है वित्तीय बोझ बढ़ेगा, तो वो जो वित्तीय बोझ है उसको कैसे शेयर करना है, तो उसमें बोला गया सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलकर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगी और सेंट्रल गवर्नमेंट एड देगी, ग्रांट देगी, मतलब छूट देगी, बहुत सारे पैसा देगी स्टेट गवर्नमेंट को ताकि वो अच्छे से इसको इम्प्लीमेंट कर पाए, ठीक है। तो स्टेट गवर्नमेंट से ज़्यादा यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट पैसे वगैरह देगी, ग्रांट देगी, एड वगैरह प्रोवाइड करेगी, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट और क्या करेगी भाई, तो सेंट्रल गवर्नमेंट और क्या करेगी, तो आपको पता है अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है उसके लिए कमेटी बनाई गई थी, कमीशन बनाया गया था ना, के कस्तूरी रंगन, ठीक है। तो उस जो वो जो कस्तूरी रंगन कमेटी बनाई गई थी, ठीक है, 2016 में, तो इस कमेटी को किसने बनाया था, तो सेंट्रल ने तो इसको कमेटी को अपॉइंट किया था। तो सेंट्रल क्या करेगी, नेशनल लेवल पर क्या करिकुलम होना चाहिए, क्या स्कूल में जो शिक्षा की नीति होनी चाहिए, किस तरह से मेथडोलॉजी होनी चाहिए, इन सब के लिए कमेटी वगैरह बना सकती है, जो कि क्या करेगी आगे फर्दर रिकमेंडेशन देगी, जैसा कि के कस्तूरी रंगन ने भी दिया। और उसी के चलते हमारी न्यू एजुकेशन 2020 जो कि थर्ड एजुकेशन पॉलिसी है वो आ, हमारे सामने आई, ठीक है। तो ये सब सेंट्रल गवर्नमेंट की क्या है, आ, जो पहल है, ठीक है, इनिशिएटिव्स है। उसके अलावा जो स्कूल है उनके ऊपर क्या जिम्मेदारी होगी, तो स्कूल देखो 25% सीट्स को क्या करेगा, एलोकेट करेगा उन बच्चों को जो कि डिसएडवांटेज ग्रुप्स हैं या फिर उतना उनके पास फाइनेंशियली पैसे नहीं है कि वो एडमिशन वगैरह ले पाए। तो 25% सीट्स जो है वो बच, ऐसे बच्चों के लिए रिजर्व रखी जाएगी। तो अब आप बोलोगे कि जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है क्या वहाँ पर भी ऐसी फैसिलिटी? बिल्कुल भाई, प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो, वहाँ पर 25% ऐसे बच्चों को प्रवेश देना ही पड़ेगा। और जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है वो जब ऐसा एडमिशन देंगे तो उनका जो नुकसान हो रहा होगा, ठीक है, क्योंकि जाहिर सी बात है 25% अगर उनकी सीट ऐसे ग्रुप को जा रही है जो कि फी पे नहीं कर रहा है तो उनको लॉस होगा। तो उस लॉस को कौन कंपनसेट करेगा, तो उस लॉस को सरकार कंपनसेट करेगी। जितना भी खर्च होगा वो सरकार, गवर्नमेंट क्या है, स्कूल को प्रोवाइड कर देगी, ठीक है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए कि स्कूल को कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है भाई, वो सरकार उसको वापस दे देती है, ठीक है। उसके बाद कैपिटेशन फी, जैसे मैंने आपको शुरुआत में भी बता दिया कि डोनेशन वगैरह या किसी तरह की जो चीज़ें हैं वो नहीं मांगी जा सकती है। और अगर ऐसा मांगा जाता है तो टेन टाइम्स क्या पड़ेगी, पेनल्टी पड़ेगी। मान लो किसी ने बोला कि मुझे दस हज़ार रुपये डोनेशन चाहिए, ठीक है, स्कूल लेने, तो अगर आपने उसकी शिकायत कर दी तो उसको टेन टेन थाउजेंड का टेन टाइम्स यानी कि एक लाख रुपए उसे क्या करने पड़ेंगे, उसे देने पड़ेंगे। कहाँ पे, आ, जो आ, सरकार है, मतलब जो पुलिस है, वहाँ पर उसको एक लाख रुपए भरने पड़ेंगे। ये लिखा है, देखिए, अगर कोई कैपिटेशन फी मांगता है तो उसको टेन टाइम्स आपको कैपिटेशन फी का क्या है, पेनल्टी देनी पड़ जाएगी, ठीक है। स्क्रीनिंग प्रोसेस क्या होता है, किसी तरह का बच्चे से टेस्ट वेस्ट नहीं लिया जा सकता है। कक्षा एक से आठ तक के बीच में अगर किसी बच्चे को एडमिशन दिलाना है तो आप स्कूल में स्क्रीनिंग नहीं कर सकते हो, टेस्ट वगैरह नहीं ले सकते हो, आप चुपचाप उसे स्कूल में एडमिशन दोगे ही दोगे। ऐसा करते अगर पकड़े जाते हो तो पहली बार में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और दूसरी बार अगर आप पकड़े जाते हो तो पचास हज़ार रुपये जुर्माना लग सकता है, ठीक है। चलो, अब तीसरी बात, कोई भी स्कूल बिना सर्टिफिकेट के नहीं होगा, ये तो आपको पता ही है। जो स्कूल के टीचर होंगे, ठीक है, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, आपको पता होना चाहिए वो प्राइवेट ट्यूशन नहीं ले सकता है। लेकिन फिर भी आप जानते हो कि ये धंधा कितनी मतलब अच्छी तरह से हमारे देश में चल रहा है। फिर उसके बाद एक बॉडी की बात की गई, एक नहीं एक्चुअली में दो बॉडी है, एक नेशनल एडवाइजरी काउंसिल है और स्टेट एडवाइजरी काउंसिल है। सिंपल क्वेश्चन अगर आ गया ना, बच्चा वहां पर भी हैरान हो जाएगा अगर उस पेपर में ऐसे क्वेश्चन आ गया कि national advisory, the provision related to the National Advisory Council mention under which, ऐसे आ गया क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन आएगा, मेंशन अंडर विच एक्ट, ठीक है, which of the following act. अगर ऐसे भी क्वेश्चन आ गया तो भी बच्चे थोड़ी देर के लिए वहां पर सदमे में आ जाएंगे कि यार ये कैसा है। अब नीचे ऑप्शन दे देगा, वो दे देगा उसमें कि चाइल्ड लेबर एक्ट, ठीक है, 1986, उसके बाद दे देगा पॉक्सो एक्ट, ठीक है, क्योंकि एडवाइस तो भाई कहीं पे भी दी जा सकती है, तो आप वहां पर कैसे जज कर पाओ, कैसे मतलब दिमाग में ला पाओगे कि यार इसका क्या आंसर होना चाहिए, ठीक है। सीपीसीआर एक्ट दे देगा। अब सीपीसीआर तो चलो एक बार हटा भी सकते हो क्योंकि यहाँ पर कमीशन की बात की गई है जो कि चाइल्ड राइट्स को देखेगी, और उसके बाद नीचे दे देगा Right to Education Act. और बहुत से बच्चे क्या कर देंगे, Right to Education तो हो नहीं सकता, ये क्यों एडवाइजरी, यहाँ पर एडवाइजरी बॉडी का या काउंसिल का क्या काम है, तो बच्चे पॉक्सो वाले पे टिक करके आएंगे, जबकि सही आंसर क्या निकलेगा, Right to Education Act 2009। तो ये ध्यान रखना कि नेशनल एडवाइजरी काउंसिल और स्टेट एडवाइजरी जो एडवाइजरी काउंसिल है इसका वर्णन कहाँ किया गया है, तो Right to Education Act 2009 में इसकी बात की गई है, ये आपको बिल्कुल क्लियर रखना है। अब यहाँ से थोड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। टीचर स्टूडेंट रेशियो की बात की गई है, ठीक है। पहली बात तो जो टीचर स्टूडेंट रेशियो ये कितने साल के अंदर मेंटेन करना है, तो तीन साल के अंदर इसे मेंटेन करना है। सरकार सरकार से बात बोली गई थी, सरकार ने कहा था हम तीन साल के अंदर इसे मेंटेन करेंगे, ठीक है। आपको अभी भी पता है कि ये मेंटेन नहीं हो पाया। क्या बोला गया, देखो कक्षा एक से पाँच तक के लिए बोला गया है हर थर्टी स्टूडेंट्स पे एक टीचर होगा, ठीक है। और जो कक्षा छः से आठ, सिक्स टू एट तक के बच्चे, वहाँ पर बच्चे थोड़े से सीनियर हो जाते हैं, समझदार हो जाते हैं, तो वहाँ पर ये रेशियो रखा गया thirty five is to one का, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। और इसकी तरफ मल्टीप्लाई आगे करते चले जाओ, आप समझ जाओगे सिक्सटी बच्चों पे दो टीचर होंगे, नाइन्टी बच्चे पे तीन टीचर होंगे, ठीक है। ऐसा करके आप बढ़ाते चले जाओ, ठीक है। वो चीज़ यहाँ पर भी लिखी हुई है। चलो अब यहाँ पर थोड़ा वर्किंग डेज वगैरह की बात की गई। देखो अगर बच्चा क्लास वन से फिफ्थ के बीच में है तो उसे साल भर में कितने घंटे पढ़ना है, तो साल भर में उसे कम से कम 800 इंस्ट्रक्शनल आवर, ठीक है, 800 आवर्स उसको क्या करनी है, पढ़ाई करनी है।
या फिर आप 200 दिन कह लो, ठीक है, 200 डेज कह लो। उसी तरह से अगर सिक्स्थ टू एट्थ की बात हम करते हैं, ठीक है, सिक्स से एट्थ तक की बात करते हैं, तो यहाँ पर क्या है, 1000 इंस्ट्रक्शनल आवर बोला गया है, मतलब एक, एक हज़ार घंटे की पढ़ाई या फिर 220 दिन आप पढ़ाई कर लो, मतलब दोनों में से कुछ भी ऐसा आपको कंप्लीट करना है, इतना आपको पढ़ाई लिखाई करनी है, ठीक है। उसके अलावा एक जो इम्पोर्टेंट प्रोविजन है कि टीचर एक दिन में, मतलब एक हफ्ते में कितने घंटे पढ़ाएगा, तो टीचर एक हफ्ते में 45 आवर्स क्या करेगा, टीचिंग करेगा, जिसमें उसकी तैयारी वगैरह सारी चीज़ें क्या होंगी, जुड़ी होंगी, ठीक है। तो ये बात आप याद रखनी है, पेपर में ये पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट प्रोविजन थे वो हम लोगों ने देख लिए हैं। तो पूरा जो एक्ट था वो इतना ही था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, इससे ज़्यादा करने की कुछ जरूरत भी नहीं है। पेपर आपके करीब आ चुके हैं, 20 दिन बचे हैं, तो जितना अभी तक कराया जा रहा है सिर्फ उसको रिवाइज कीजिए। अब दो एक्ट आपके और बचे हैं जिनको मैं आने वाली वीडियोस में आगे करवा दूंगा, क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट और पॉक्सो ऑलरेडी मैं करा चुका, तो हाँ, तो एक ही एक्ट बचा हुआ है जिसको हम करा देंगे। उसके बाद हम सिर्फ और सिर्फ जो हमारे एम सी क्यूज़ हैं उनको डिस्कस करेंगे, जो प्रोबेबल एम सी क्यूज़ हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा भाई आप लोग ये वीडियो शेयर करो अपने दोस्तों को, जिन जिन जो भी जिन्होंने भी फॉर्म भर रखा है, ठीक है। उसके अलावा अगर अभी अभी आप, आपको EMRS Hostel Warden की बहुत मतलब एकदम to the to the point notes चाहिए, बिल्कुल एकदम क्रिस्प कंटेंट चाहिए, तो आप हमारा जो EMRS Hostel Warden का कोर्स है, ठीक है, एक तरीके का क्रैश कोर्स है, ये डेट यहाँ पर पुराना वाला इमेज है, ठीक है, नया भी हमारा क्रैश कोर्स स्टार्ट हो गया है, तो अगर अभी तक आपने इनरोल नहीं किया तो आप इसको भी इनरोल कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे नंबर दिया गया है nine two zero five five two four zero two eight, इस पर कॉल कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप इस कोर्स के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हो, जिसमें अभी हम लोग की क्रैश कोर्स स्टार्ट हुआ है, सारे एक्ट्स जितने भी मतलब अभी इसमें एक्ट्स हैं, ठीक है, जो भी सातों एक्ट्स हैं, उसके अलावा जो पॉलिसीज़ वगैरह हैं वो सारी चीज़ें कराई जाएंगी। उसके अलावा मॉक टेस्ट हैं वो भी इसमें दिए जा रहे हैं, ठीक है। मैं खुद बहुत सारे एम सी क्यूज़ जो है अलग अलग वो करवाता हूँ, और एक कैसे आपको पेपर को अप्रोच करना है वो सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की जाएंगी। तो लास्ट टाइम पे आपके लिए बहुत मदद हो सकती है। अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप इस नीचे नंबर दिए गए, जो नीचे नंबर दिया गया इस पर कॉल करके बात कर सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, thank you all.